Hello everyone, good morning, नमस्कार। agriculture adda247 पर मैं डॉक्टर मीनाक्षी आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो हमारी इस क्लास में आप सभी का बहुत बहुत welcome है जी। आज हम एंटोमोलॉजी के एमसीक्यूज प्रैक्टिस करेंगे। Let's see कौन कैसा परफॉर्म करता है। लेकिन सबसे पहले क्लास को जो है शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़े और हमें क्विज में और भी मज़ा आए। जो लोग हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। जिन लोगों ने अभी तक अड्डा की ऐप यूज़ करके नहीं देखी है, they can go to the Play Store और प्ले स्टोर में टाइप कर सकते हैं adda247। इस ऐप में आपको करंट अफेयर्स मिलते हैं, क्या चल रहा है दुनियादारी में आपको पता चलता है, जॉब अलर्ट्स मिलते हैं अपने सब्जेक्ट रिलेटेड, जैसे कि हम एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं, एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई भी जॉब नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले पता चलेगी। साथ ही साथ आप अपने सब्जेक्ट रिलेटेड क्विज इसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं, उठते बैठते खाते पीते दो चार क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं, राइट। और जितना आप ऐप को यूज़ करते हैं आपको कॉइन्स मिलते हैं, उन कॉइन्स का आप यूज़ कर सकते हैं अड्डा के किसी भी बैच में एनरोल करने के लिए एक्स्ट्रा डिस्काउंट पाने के लिए। तो ये जो है आज की इंफॉर्मेशन हुई। और सबसे अच्छी बात क्या है, आज मंथ एंड सेल आपकी जो है आ गई है, यानी कि 80% off on all agricultural products. Normally आप जब कोड यूज करते हैं अपने किसी भी टीचर से रिलेटेड तो आपको जो है 77 या 75% ऑफ मिलता है, लेकिन आज आपको 80% ऑफ मिलेगा क्योंकि मंथ एंड सेल है। साथ ही साथ अगर आप महापैक के लिए जाते हैं तो आपको डबल वैलिडिटी मिलेगी। डबल वैलिडिटी यानी कि अगर आप एक साल के लिए महापैक को लेंगे तो आपको दो साल के लिए उसकी सारी क्लासेस का एक्सेस होगा, छह महीने के लिए लेंगे तो एक साल के लिए जो है पूरी क्लासेस का एक्सेस होगा। महापैक आपका डिश टीवी के रिचार्ज जैसा है, एक बार आपने इसका सब्सक्रिप्शन ले लिया तो पूरे साल कोई भी लाइव क्लासेस आपकी चल रही है, चाहे IBPS SO से रिलेटेड है, FCI से रिलेटेड है, आरआरबी से रिलेटेड है, किसी भी एग्जाम से रिलेटेड है, वो सभी क्लासेस जो है आप इसमें देख सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपको अवेलेबल रहती हैं, e books, test series, mock test, everything you get. आपको अलग अलग हर जगह पे नहीं करना पड़ता, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। एंड I am sure एक बच्चा कभी भी एक एग्जाम नहीं देता है, वो अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड सारे ही एग्जाम थ्रू आउट the year देता है। तो ऐसे बच्चों के लिए एग्रीकल्चर महापैक is a बून। और क्योंकि आज 80% ऑफ है, जहां ये पहले 7300 का होता था, आज जो है ये 6399 का हो गया है, यानी कि आपका 1000, अ, जो है यहाँ पर बच रहे हैं। साथ ही साथ डबल वैलिडिटी है, यानी कि जब ये एक साल के लिए मिल रहा था अब ये दो साल के लिए मिलेगा, यानी कि दो साल आपको कहीं इन्वेस्ट करने की तै-, अ, ज़रूरत नहीं है अपनी तैयारी के लिए। सो गो फॉर इट। जो भी लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, लगता है कि हमारे टीचर्स जो हैं अड्डा वाले ठीक ठाक पढ़ाते हैं और हम इनसे कंसेप्ट समझना चाहते हैं, हम पढ़ना चाहते हैं, सो यू हैव द गुड मौका टुडे। तो आज सही मौका है क्योंकि 80% ऑफ है प्लस डबल वैलिडिटी है। ऑफ कोर्स आपको कोड का यूज करना पड़ेगा। कोड क्या है? वाई फोर फोर एट ए। चार प्लस चार आठ होते हैं, ए फॉर एग्रीकल्चर होता है, right. And let's dive into the quiz. अब अपनी सीधे क्विज पर चलते हैं। अब very good morning to all of you. सभी को जो है, अ, बहुत बहुत क्या बोलते हैं, अ, गुड मॉर्निंग को हिंदी में क्या बोलेंगे? एनीवन हेल्प मैडम, मैडम को हेल्प करो। राम राम जी, राम राम। हाँ, Ram Ram is a better word है ना, भगवान का नाम भी हो जाता है, वेरी सिंपल एंड वेरी छोटा एंड सभी को याद रहता है, ठीक है। चलिए तो क्विज करते हैं अपनी स्टार्ट। यहाँ पर, अ, फिटनेस फ्रीक आपकी हमेशा जो 11 ए एम वाली क्लास है, इसमें हम केवल जो है एमसीक्यूज ही प्रैक्टिस करते हैं। कंसेप्चुअल क्लासेस आपकी एफसीआई Entomology में चलती है क्योंकि एफसीआई में Entomology थोड़ी डीप आती है, ठीक है। चलिए, अ, चलते हैं और शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। हाँ, सुप्रभात, यस। मेरी हिंदी की मैम मुझे बहुत डांटती थी इन चीज़ों पे, क्योंकि मैं अपना जो, अ, लाइक हिंदी का पेपर होता था उसमें ऊपर अपना नाम इंग्लिश में लिख कर आती थी और वो मुझे हमेशा डांट मारते थे, हिंदी के पेपर में हिंदी में नाम लिखना होता है। <laughs> चलिए, Which structure is always associated with the Hymenoptera? Hymenoptera order से कौन सा जो इनमें से स्ट्रक्चर है वो जुड़ा हुआ है? फ-, फर्क्यूला जुड़ा हुआ है, हैम्यूला जुड़ा हुआ है, कोलोफोर जुड़ा हुआ है या इलाइट्रा जुड़ा हुआ है? हिमनोप्टेरा ऑर्डर, हिमनोप्टेरा ऑर्डर में जिसमें आपके बीज और वास्प आते हैं, इस ऑर्डर से मतलब इसका कोई फीचर है जो यहाँ पर अवेलेबल है ना। इलाइट्रा विंग्स इसमें होते हैं या फर्क्यूला इसमें प्रेजेंट होता है या हैम्यूलाई इसमें प्रेजेंट होता है या कोलोफोर इसमें प्रेजेंट होता है। What will be the answer? No, not elytra. Elytra किसमें होता है आपका? आ, बीटल्स में इलाइट्रा विंग्स होते हैं, ठीक है। कोलियोप्टेरा ऑर्डर में जो है आपके इलाइट्रा विंग्स होते हैं। Hamuli is the answer, hamuli is the answer. तो हैम्यूलाई क्या होता है? देखिए मैंने आप लोगों को विंग्स पढ़ाए हुए हैं। विंग्स में कपलिंग अपैरेटस होता है, यानी कि फोर विंग और हिंड विंग को एक साथ जुड़ना होता है ताकि वो कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट कर सके और इंसेक्ट जो है फ्लाइट ले सके, राइट। तो इसमें क्या होता है, विंग्स जो है इसके जो फोर विंग है और हिंड विंग है, इस तरीके से दो विंग है, इस विंग में इस तरीके से हुक प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पर ये जो छोटे छोटे हुक प्रेजेंट होते हैं इनको हैम्युलाई कहते हैं। ये हुक फोर विंग पर अटैच हो जाते हैं, जैसे कि ये फोर विंग है, इस तरीके से हुक है, इसको ये इस तरीके से ग्रैब कर लेता है, अटैच हो जाता है और फिर ये दोनों जुड़ जाते हैं और कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट करते हैं फ्लाइट के लिए, यानी कि एक साथ ऊपर एक साथ नीचे जाते हैं ताकि इंसेक्ट जो है फ्लाइट कर सके, इंसेक्ट जो है उड़ सके। ठीक है, so right answer is hamuli. चलिए, chewing mouth parts never occurs in chewing type of mouth parts. चबाने वाले, खाने वाले जो माउथ पार्ट्स होते हैं वो किस में कभी देखने को नहीं मिलते? फ्लीज में, बिटल्स में, ईयरविग्स में और बीज में। फ्लीज, बिटल्स, ईयरविग्स और बीज किस में chewing type of mouth part नहीं देखने को मिलते हैं? बताइए फटाफट से। Chewing type of mouth part किसमें देखने को नहीं मिलते हैं? So the answer will be fleas. Fleas में आपको जो है chewing type of mouth parts देखने को नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेंगे? क्योंकि ये ब्लड फीडर्स होती हैं। क्या होती है? They are blood feeders. ठीक है, ये ब्लड फीडर्स होते हैं, तो ये हमेशा जो है ब्लड पर फीड करते हैं, तो इनका sucking type of mouth part रहेगा, इनकी लिक्विड डाइट है, तो इन्हें चूइंग की कभी भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। So the answer will be fleas. Fleas में कभी भी आ, जो है chewing type of mouth parts देखने को नहीं मिलते हैं। चलिए, all Neuroptera insects are, Neuroptera जो ऑर्डर है उसमें इंसेक्ट जो है सारे प्रीडेटर्स हैं, एक्टोगनाथस हैं, विंगलेस है या हेमी मेटाबॉलस है। तो आ, कौन सा जो है फीचर न्यूरोप्टेरा ऑर्डर के लिए, न्यूरोप्टेरा नहीं है, सॉरी नियोप्ट्रा है, तो नियोप्ट्रा ऑर्डर के लिए कौन सा फीचर जो है सच है? ये सभी प्रेडेटर्स हैं, एक्टोगनाथस हैं, विंगलेस है या हेमी मेटाबॉलस है। देखिए एक्टोगनाथस का मतलब होता है यानी कि माउथ पार्ट जो है वो एक्सर्टेड है, बाहर की तरफ निकले हुए हैं, इजीली विजिबल है, इनको एक्टोगनाथस कहते हैं, राइट। एंड हेमीमेटाबोलस किसे कहते हैं? हेमीमेटाबोलस यानी कि उसकी जो मेटामॉर्फोसिस है वो इनकम्प्लीट होती है, तो इसमें पूरी कंप्लीट डेवलपमेंट नहीं होती, यानी कि जो एग है लार्वा बनता है, प्यूपा बनता है, देन एडल्ट बनता है, इन चारों स्टेजेस में से कोई एक स्टेज जो है उसमें मिसिंग होती है, तो उसे हेमीमेटाबोलस यानी कि इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस कहते हैं, राइट। तो इसमें आंसर क्या होगा? आंसर होगा आपका सी, एक्टोगनाथस। ठीक है, तो ये ए बी सी डी थोड़ा गड़बड़ हो गया, कोई बात नहीं, आपको अपना आंसर याद रखना है। व्हाट इज एक्टोगनाथस, यानी कि इनके माउथ पार्ट्स जो है बाहर की तरफ होते हैं, इजीली विजिबल होते हैं। ठीक है, सो दे आर एक्टोगनाथस। ठीक है, चलिए, वैसे मेरी टेडी बियर की किसी ने तारीफ नहीं की है यार, आज मैं इतना प्यारा सा टेडी बियर लगा के आई हूँ आप लोगों के लिए।
चलिए कोई बात नहीं, अगला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं ना, that is more important. Which developmental stage is found only in Ephemeroptera? Ephemeroptera में ही ये स्टेज मिलती है और किसी ऑर्डर में ये स्टेज प्रेजेंट नहीं होती। Pre pupa stage, sub imago stage, naiad stage और इमैगो स्टेज, इनमें से कौन सी इंसेक्ट की स्टेज है जो केवल एफीमेरोप्टेरा में मिलती है और किसी ऑर्डर में नहीं मिलती है? एफीमेरोप्टेरा ऑर्डर का एग्जाम्पल रहेगा आपका मे फ्लाई। क्या रहेगा? मे फ्लाई जो है इसका एग्जाम्पल है। तो इसमें कौन सी स्टेज प्रेजेंट नहीं होती है? Pre pupa, sub imago, naiad और इमैगो। तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा आपका सब इमैगो। क्या होगा? सब इमैगो। सब इमैगो का क्या मतलब होता है? सब इमैगो मतलब, इमैगो का मतलब होता है एडल्ट। इमैगो का मतलब क्या होता है? इमैगो का मतलब होता है एडल्ट। तो जो एडल्ट होता है उसके सारे जो पार्ट्स हैं वो वेल डेवलप्ड होते हैं। विंग्स हैं, कंपाउंड आईज है, एंटीना है, सेक्सुअल पार्ट्स हैं, सभी पार्ट्स जो है वेल डेवलप होता है, उसको इमैगो कहते हैं। सब इमैगो क्या होता है? सब इमैगो यानी कि उसके सभी फिजिकल पार्ट्स तो डेवलप हो गए हैं, उसके पास विंग्स हैं, एंटीना है, कंपाउंड आईज हैं, सभी अच्छे से डेवलप हैं, लेकिन वो सेक्सुअली एक्टिव नहीं हुआ है अभी तक। यानी कि देखने में बिल्कुल नहीं लगेगा कि ये एडल्ट नहीं है, लेकिन वो सेक्सुअली एक्टिव नहीं हुआ है। उस स्टेज को हम क्या कहते हैं? सब इमैगो स्टेज कहते हैं। ठीक है, चलिए मूविंग टू अनदर क्वेश्चन, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, which is question number 5। ठीक है, which order are most important in transmission of human disease? कौन सा ऑर्डर है जो ह्यूमन डिजीज कॉज करने में, ट्रांसमिट करने में, यहाँ से वहां फैलाने में सबसे ज्यादा सहायता करता है? Which order which is related to human disease transmission? बताइए फटाफट से, बताइए फटाफट। Phasmatodea, Odonata, Hymenoptera, Siphonaptera, Diptera and Phthiraptera, Hemiptera और थाइसेनोप्टेरा। कौन सा ऑर्डर है जो ह्यूमन डिजीज को सबसे ज्यादा फैलाने में काम आता है? यस, डिप्ट्रा एंड फाइथेरेप्ट्रा जो है ये सबसे ज्यादा ह्यूमन डिजीज को ट्रांसमिट करते हैं यहाँ से वहां। ठीक है, तो डिप्ट्रा ऑर्डर में आपकी फ्लाइज आती हैं, जनरली हाउस फ्लाई सभी के घरों में होती है, तो ये काफ़ी जो है गंदी जगह पर बैठती हैं, फिर वहाँ से बैक्टीरिया और जो अलग ऑर्गेनिजम्स हैं वो हमारे खाने में आते हैं या हमारे ऊपर आते हैं, तरह तरीके की बीमारियां होती हैं, तो ये सबसे ज़्यादा बीमारी ट्रांसमिट करने में जो है योगदान अपना देते हैं। ठीक है, वेरी गुड मॉर्निंग आशीष।
चलिए question number six, a naiad is best described as. Naiad क्या होता है? What is naiad? Predator larva होता है, यानी कि एक लार्वा जो दूसरों पर प्रिडेट करता है, दूसरों को अटैक करके उन्हें खाता है। विंगलेस एडल्ट्स हैं, या फिर एक्वेटिक निम्फ है, या फिर स्केवेंजर्स हैं। Naiad is best described as, naiads क्या होते हैं? What are naiads? तो नायड्स क्या होते हैं? एक्वेटिक निम्फ। निम्फ क्या होते हैं? जैसे कि लार्वा होता है, यानी कि इमेच्योर स्टेज होती है, उसी तरीके से निम्फ जो है इमेच्योर स्टेज होती है, राइट। और जो निम्फ जो एक्वेटिक कंडीशन में रहते हैं, पानी में रहते हैं, उन्हें नायड्स कहते हैं, ठीक है। सो आंसर क्या होगा? एक्वेटिक निम्फ। तो सभी बच्चे सही आंसर कर रहे हैं, very nice. So the answer is aquatic nymph. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। Which order is most closely related to Dermaptera order? कौन सा ऑर्डर है जो मोस्ट क्लोजली रिलेटेड है डर्माप्टेरा ऑर्डर के? आइसोप्ट्रा, मिकोप्ट्रा, सोकोप्ट्रा और कोलियोप्ट्रा, इनमें से कौन सा ऑर्डर है जो डर्माप्टेरा ऑर्डर के क्लोजली रिलेटेड है? आइसोप्ट्रा, मिकोप्ट्रा, सोकोप्ट्रा और कोलियोप्ट्रा। फटाफट से बताइए। क्लासिफिकेशन के क्लासेस अटेंड ना करने का यही नुकसान है, है ना। मैम ने पूरी क्लासिफिकेशन एफसीआई में करवाई है अच्छे से, विद एग्जाम्पल्स, विद फोटोग्राफ्स, लेकिन नहीं, हमें तो केवल एमसीक्यूज चाहिए, हमें शॉर्टकट चाहिए, है ना। तो चलो अब भुगतो अपने शॉर्टकट्स को। चलिए आंसर क्या होगा? आंसर होगा आइसोप्ट्रा। आंसर क्या होगा? आइसोप्ट्रा। आइसोप्ट्रा से कौन से इंसेक्ट बिलोंग करते हैं? फटाफट एग्जाम्पल में बताइए। आइसोप्ट्रा से कौन से इंसेक्ट बिलोंग करते हैं? फटाफट बताइए कौन से करते हैं? टर्माइट्स। यस, तो टर्माइट्स जो है आपके आइसोप्ट्रा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चले। कैलिसरेट आर्थ्रोपोड्स इंक्लूड्स, कैलिसरेट आर्थ्रोपोड्स में कौन से कौन से ऑर्गेनिजम्स जो है इंक्लूड किए जा सकते हैं? मैलेपिडिस और सेंटीपिडिस, लॉबस्टर्स और shrimps, spiders and ticks, lice and fleas. Chelicerate arthropods में कौन से ऑर्गेनिजम्स को इंक्लूड किया जा सकता है?
So the answer will be spiders. ये मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ। कैलिसरेट क्या होते हैं? कैलिसरेट कुछ अपेंडेजेस लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो हेड uh, की तरफ प्रेजेंट होते हैं, है ना। तो ये स्पाइडर्स में और टिक्स में प्रेजेंट होते हैं। So C will be your answer, spiders and ticks. चलिए, which statement is true for all crustacea? सभी क्रस्टेशिया के लिए देखिए, क्रस्टेशिया जो है इंसेक्ट से बिलोंग नहीं करते, लेकिन वो आर्थ्रोपोडा फाइलम में आते हैं, राइट। तो क्रस्टेशिया के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही है? ये सभी लोग जो है लैंड पर रहते हैं, धरती पर रहते हैं, कोई भी इनमें से पानी में नहीं रहता है। They have chewing type of mouth part, सभी के पास chewing type of mouth part present है। They have six walking legs, इनके पास छह जो है चलने के लिए टांगे प्रेजेंट होती हैं। They are paleopterous, they are paleopterous यानी कि ये पेलियोप्ट्रा ग्रुप में आते हैं। तो कौन सी जो स्टेटमेंट है इनमें ये सही स्टेटमेंट है? So the answer is B, they all have chewing type of mouth parts. इन सभी के पास chewing type of mouth parts present होते हैं। देखिए पहला क्यों सही नहीं है, क्योंकि हमें सभी को पता है लॉबस्टर्स हैं, क्रैब्स हैं, ये सभी हमें पानी से मिलते हैं, राइट। तो वो एक्वेटिक लाइफस्टाइल भी रखते हैं। लेग्स इनमें छह से ज्यादा भी हो सकती हैं। छह लेग का जो रूल है वो इंसेक्ट्स का रूल है, है ना, क्लास इंसेक्टा का रूल है, हेक्सोपोडा का रूल है। तो इनमें लेग्स जो है छह से कम या ज्यादा हो सकती हैं। एंड ऑफ कोर्स जब हमने यहाँ पर ऑर्डर बता दिया कि भाई वो क्रस्टेशिया से बिलोंग करते हैं तो पेलियोप्ट्रस क्यों आएगा? So the answer will be B, they all have the chewing type of mouth parts. चलिए अगला question, which insect order is never associated with plants? इनमें से कौन सा ऑर्डर है जो कभी प्लांट्स पर फीड नहीं करता, यानी कि प्लांट्स को क्षति नहीं पहुंचाता है, यानी कि एग्रीकल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से there is no importance for this insect. Hymenoptera order, Thysanoptera order, Hemiptera order और सिफेनोप्ट्रा ऑर्डर। कौन सा ऑर्डर है जो कि प्लांट से किसी भी तरीके से एसोसिएशन नहीं रखता है, प्लांट से इसका कोई वास्ता नहीं है? बताइए फटाफट से कौन सा ऑर्डर होगा। देखिए हिमनोप्ट्रा में आपकी बी आती है, बी तो पॉलिनेशन के काम आती है। थाइसेनोप्ट्रा में आपके थ्रिप्स आते हैं, आपने प्लांट्स पर थ्रिप्स जरूर देखे होंगे। हेमिप्ट्रा में बग्स आते हैं, आपने प्लांट्स पर बग्स भी देखे होंगे। तो आंसर क्या होगा? डी होगा, सिफेनोप्ट्रा। सिफेनोप्ट्रा का एग्जाम्पल क्या है? फ्लीज, जो हमने पीछे देखा था ना पिछले क्वेश्चन में, फ्लीज जो है सिफेनोप्ट्रा में आती है और ये ब्लड फीडर्स होती है। तो ऑफ कोर्स ये आपके प्लांट से किसी भी तरीके से रिलेटेड नहीं होते हैं, राइट। चलिए Question number 11, human disease pathogens are transmitted by which order? तो ये फिर से क्वेश्चन अलग तरीके से आया लेकिन रिपीटेड है, है ना। हम सभी को पता है डिप्ट्रा ऑर्डर से जो है आपके सारे पैथोजेंस ट्रांसमिट होते हैं जनरली जो ह्यूमन डिजीजेस कॉज करते हैं। तो human diseases point of view से डिप्ट्रा जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑर्डर है क्योंकि ये काफ़ी बीमारियां इधर से उधर फैलाता है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। Question number 12, Odonata and Plecoptera are similar because they both have. Odonata order और प्लिकोप्ट्रा ऑर्डर, ये दोनों ऑर्डर में कुछ सिमिलैरिटीज प्रेजेंट हैं। ये सिमिलैरिटी क्या है? दोनों ही एक्वेटिक निम्फ है, यानी कि जो इनके, अ, इमेच्योर स्टेजेस होते हैं दोनों ही एक्वेटिक है, पानी में रहती हैं। एंडोटेरिगोट्स डेवलपमेंट, यानी कि इनके विंग्स जो है इंटरनली डेवलप होते हैं, प्लिकोप्ट्रस विंग्स होते हैं, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इनमें जो है स-, दोनों में सेम या सिमिलर, अ, जो आपके फीचर्स हैं ओडोंटा और प्लिकोप्ट्रा में, ये कौन से दो ऑर्डर्स होते हैं बताइए फटाफट से। All of the above, all of the above. अच्छा ऑप्शन में तो है, चलो मैंने कही तो ऑप्शन में ही नहीं था। So the answer will be A, दोनों में ही एक्वेटिक निम्फ जो है वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, दोनों में ही एक्वेटिक निम्फ प्रेजेंट होते हैं, यानी कि जो ड्रैगन फ्लाई है, डेमसन फ्लाई है, इनके जो निम्फ है, जो इमेच्योर स्टेज है वो एक्वेटिक कंडीशंस में रहती है, पानी में रहती है, ठीक है। तो आंसर क्या है? आंसर है ए। चलिए, which insect order never lives in aquatic environment? कौन सा इंसेक्ट ऑर्डर है जो एक्वेटिक एनवायरनमेंट में कभी नहीं रहता है, यानी कि उसको पानी में रहना बिल्कुल पसंद नहीं है, उसको नहाना बिल्कुल पसंद नहीं है, वो हमेशा लैंड पर रहता है। ये कौन सा, अ, जो है ऑर्डर है? अ, ट्राइकोप्ट्रा है, प्लिकोप्ट्रा है, डिप्ट्रा है या ऑर्थोप्ट्रा है? कौन सा ऑर्डर है जिसका पानी से कोई वास्ता नहीं है, वो पानी में रहना पसंद नहीं करता है? बताइए फटाफट से।
So the answer will be D, Orthoptera. Answer क्या होगा? ऑर्थोप्टेरा, यानी कि ग्रास होपर्स। ठीक है, तो ग्रास होपर्स चाहे वो मैच्योर स्टेज में है, मैच्योर स्टेज में है, वो एक्वेटिक लाइफस्टाइल में नहीं रहते, यानी कि पानी में वो नहीं रहते। आंसर क्या होगा? डी जो है आपका आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 14, Hemiptera and Hymenoptera are similar because they both have. Hemiptera यानी कि बग्स, हिमनोप्टेरा यानी कि जो आपकी बीज हैं, इनमें क्या सिमिलैरिटीज हैं? होलोमेटाबोलिस है, यानी कि इनमें जो मेटामॉर्फोसिस है वो इनकम्प्लीट टाइप की है। पियर्सिंग सकिंग माउथ पार्ट्स इसमें प्रेजेंट हैं, नियोप्ट्रस विंग्स इसमें प्रेजेंट हैं। तो what is the common in between the Hemiptera order और हिमनोप्टेरा ऑर्डर? मेटामॉर्फोसिस इसकी इनकम्प्लीट रहती है, piercing and sucking type of mouth part होता है, नियोप्ट्रस विंग्स इसमें प्रेजेंट होते हैं, या फिर all of the above. So the answer will be A, holometabolous development, यानी कि दोनों की डेवलपमेंट जो है इनकम्प्लीट होती है, होलोमेटाबोलस होती है। So A will be the answer. क्या होगा आंसर? ए जो है आपका आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 15, पंद्रवा question, which insect order is most commonly found in litters? कौन सा इंसेक्ट ऑर्डर है जो लिटर्स में मिलता है? ठीक है, कोलेम्बोला, न्यूरोप्टेरा, लैपिडोप्टेरा और Phasmatodea. Which order which is found, which is found in litters? Litters यानी कि जैसे कि आपके पेड़ से जो पत्तियां गिरी हुई होती हैं, कूड़ा करकट होता है, ये सब लिटर में आता है। ठीक है, do not litter the land लिखा होता है ना कहीं कहीं पे, यानी कि आपको कोई भी रैपर वहां फेंकना या कोई छिलका वहां फेंकना जो है मना होता है। तो ये इनमें जो है ज्यादा ये इंसेक्ट पनपता है। ये कौन सा इंसेक्ट है? कोलम्बुला से बिलोंग करता है, न्यूरोप्टेरा से बिलोंग करता है, लैपिडोप्टेरा से बिलोंग करता है या फास्मेटोडिया से बिलोंग करता है? So the answer will be, हाँ जी बेटे, holometabolous is complete metamorphosis, hemimetabolous is incomplete metamorphosis. तो अगर मैंने पीछे गलत बोल दिया तो इसको करेक्ट कर लीजिएगा। होलोमेटाबोलस इज कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस और hemimetabolous is incomplete metamorphosis. Which insect order is most commonly found in soil litter? A will be the answer, Collembola. ठीक है, तो चलो कुछ बच्चे आंसर कर रहे हैं A, which is the right answer. ठीक है, चलिए Uh, in a male insect which structure would lie below the anus? कौन सा स्ट्रक्चर है जो एनस से नीचे की तरफ जो है प्रेजेंट होता है? एपीप्रोक्ट, एडियस, पैराप्रोक्ट और फर्का। ठीक है, which insect structure is present below anus? Anus से नीचे की तरफ जो है ये प्रेजेंट होता है, ये कौन सा स्ट्रक्चर है? हम लोग मेल और फीमेल दोनों ही रिप्रोडक्टिव पार्ट्स पढ़ चुके हैं अपने थ्योरेटिकल क्लास में। तो एडिएगस जो है इसका आंसर रहेगा। एडिएगस यानी कि it is analogous to penis. ठीक है, तो ये पेनिस के एनालोगस होता है और एनस से नीचे की तरफ जो है इसकी पोजीशन होती है। So B will be your answer. चलिए, which compound would be found in the exocuticle but not in the endocuticle? कौन सा कंपाउंड है जो एक्सोक्यूटिकल में तो मिलता है लेकिन एंडोक्यूटिकल में नहीं मिलता है? काइटिन, प्रोटीन, क्विनोन और वैक्स, इनमें से कौन सा कंपाउंड है जो एक्सोक्यूटिकल में तो दिखाई देता है लेकिन एंडोक्यूटिकल में नहीं मिलता है? बताइए, काइटिन, प्रोटीन, क्विनोन और वैक्स, कौन सा होगा answer? So the answer will be A, chitin. Chitin जो है एक्सोस्केलेटन में मिलता है, एंडोस्केलेटन में नहीं मिलता है। So A will be your answer. चलिए next question, question number 18. To which body segments are the elytra attach? किस सेगमेंट से इलाइट्रा अटैच होते हैं? मीजोथोरेक्स, प्रोथोरेक्स, फर्स्ट एब्डोमिनल और मेटाथोरेक्स। मीजोथोरेक्स, प्रोथोरेक्स, फर्स्ट एब्डोमिनल और मेटाथोरेक्स। देखिए इलाइट्रा क्या होते हैं? फोर विंग्स। इलाइट्रा क्या होंगे? फोर विंग्स होंगे, राइट। तो फोर विंग्स कौन सी सेगमेंट से निकलते हैं? हमें सभी को पता है कि विंग्स जो है थोरेसिक सेगमेंट से ही निकलते हैं और केवल दो सेगमेंट से निकलते हैं, है ना। तो mesothorax will be the answer. Mesothorax और मेटाथोरेक्स में जो है विंग्स प्रेजेंट होते हैं। तो फोर विंग्स किस में प्रेजेंट होंगे? मीजोथोरेक्स में प्रेजेंट होंगे। हिंड विंग्स जो है मेटाथोरेक्स में प्रेजेंट होंगे, राइट। तो answer will be A, mesothorax. The shell of an insect egg is called. Insect egg की जो सेल होती है उसे हम क्या कहते हैं?
सेरोसा कहते हैं, कोरियोन कहते हैं, एमनियन कहते हैं या पेरीप्लाज्म कहते हैं। इंसेक्ट एग की जो शेल होती है, बाहरी लेयर होती है, है ना, जैसे मुर्गी का अंडा देखते हैं उसकी बाहरी लेयर होती है जिसको हम तोड़ते हैं, है? तो इस तरीके से इंसेक्ट की जो शेल होती है जिसके अंदर वो रहता है उसको क्या कहते हैं? सेरोसा कहते हैं, कोरियोन कहते हैं, एमनियन कहते हैं या पेरीप्लाज्म कहते हैं। So the answer is B, chorion. ठीक है, आंसर क्या है? कोरियोन है। वैसे I don't know because, uh, मैंने ये क्वेश्चन यहीं पर देखा है। So people are saying A, serosa. Let's check once and then let's confirm, right? What is serosa? चलिए, तो आप सभी लोग अगर कंफर्म है तो मैम को बताइए फटाफट से। भैया मैं भी श्योर नहीं हूँ इसके लिए, I am not sure about it, so you have to tell me, क्योंकि मैं भी सेरोसा और कोरियन के बीच हूँ। चलिए, सेरोसस मेम्ब्रेन नहीं होगा इसका आंसर, ठीक है। गूगल बाबा, गूगल बाबा यार जब टाइम, अ, गलत होता है ना, जब गूगल बाबा भी गलत ही बताता है। So, uh, I guess chorion will be the answer, but, uh, let's hold for it. Uh, जो है आपकी जो भी एंटोमोलॉजी की नेक्स्ट क्लास आएगी उसमें एक बार इसको डिस्कस कर लेंगे, एक बार मैं सर्च कर लूंगी और फिर आप लोगों को बता दूंगी, ठीक है। तो, uh, I am not sure, but फिलहाल के लिए हम यही आंसर मान लेते हैं और जो भी आपकी नेक्स्ट एंटोमोलॉजी क्लास होगी उसमें हम एक बार डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए, damage symptoms of the, uh, Emaloceras depressella, बताइए डैमेज सिम्टम क्या रहेंगे इस इंसेक्ट के? Bunchy top, dead hearts pulled easily, spiral galleries, dead hearts can not be pulled easily, ठीक है। तो बंची टॉप क्या होता है? बंची टॉप वैसे जनरली टॉप बोरर की वजह से होता है, राइट। तो इसमें जो है, अ, ऊपर की जो लीव्स होती हैं वो छोटी हो जाती है और, अ, अजीब सी हो जाती है, बंची टॉप में होता है ना। डेड हर्ट्स में क्या होगा, अंदर जो है होलो स्ट्रक्चर्स डेड हर्ट्स बन जाते हैं, डेड, अ, टिश्यूज बन जाते हैं और ये इजीली पुल्ड आउट हो सकता है या फिर ये इजीली पुल्ड आउट नहीं हो सकता। जब आप इसको हाथ से खींचेंगे तो इतना इजीली नहीं खींचेगा। एंड स्पाइरल गैलरीज, यानी कि इसमें जो गैलरीज बनती हैं गोल गोल बनती हैं, ये इंसेक्ट जो है स्पाइरल गैलरीज बनाता है। तो इसका जो है सिम्टम क्या होगा बताइए।
So the answer will be D. Dead hearts तो बनते हैं लेकिन they can not be pulled easily. Dead hearts तो बनते हैं, डेड टिश्यूज का जो पैचेस बनता है, लेकिन ये प्लांट को आप हाथ से जब खींचेंगे, उखाड़ेंगे तो इतना इजीली पुल नहीं होगा। इजीली पुल कौन से प्लांट्स होंगे? जिनकी रूट्स पर इफेक्ट होता है, है ना, जिसकी रूट्स पर इफेक्ट होता है, यानी कि, अ, बिल्कुल ही रूट एकदम गल जाती है, तो उन प्लांट्स में क्या होगा, आप जैसे ही पुल करेंगे वो इजीली पुल आउट हो जाएगा। लेकिन इस केस में ऐसा नहीं होता, यानी कि ये, अ, ऑफ कोर्स it damages, but इसका डैमेज इतना हाई नहीं होता कि बिल्कुल ही आपका जो प्लांट है वो सॉइल को छोड़ दे और जैसे ही आपको पुल आउट करे वो इजीली पुल ऑफ हो सके। So D will be the answer, dead hearts which can not be pulled easily. ठीक है, चलिए, विच स्ट्रक्चर इज यूनिसेल्युलर? कौन सा स्ट्रक्चर इनमें से यूनिसेल्युलर है? स्पाइन, सीटा, ग्लैंड और पाइल, इनमें से कौन सा स्ट्रक्चर है जो यूनिसेल्युलर है? ये इसका आंसर तो आप सभी लोग दे पाएंगे I guess, very easy. Spine, gland, setae और pile. Which structure is unicellular, बताइए फटाफट से। इसीलिए कहती हूँ साइंटिफिक नेम्स याद किया करो, ठीक है। ओके, सो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर बच्चे सीटे ही होगा, इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप सभी लोगों को मैंने बताया है सिटेई जो है यूनिसेलुलर होता है, स्पर मल्टी सेलुलर होता है, और स्पाइंस जो है ये भी, अ, मल्टी सेलुलर होते हैं और हार्ड स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं। तो आंसर क्या होगा? सिटेई जो है इसका आंसर होगा, सिटेई जो है यूनिसेलुलर होता है। Spine is not unicellular, spine unicellular नहीं होता। चलिए फटाफट से बताइए next which is question number 22। तो सिटेइस पर मैंने आपको काफी बार बताया हुआ है, फिर भी नहीं आंसर कर रहे हो, तुम लोगों की पिटाई हो जाएगी, ठीक है। What is the function of micropyle in an insect's egg? Insect के एग में माइक्रोपाइल का क्या काम होता है? वाटर बैलेंस का होता है, रेस्पिरेशन का होता है, न्यूट्रिशन का होता है, या स्पर्म की एंट्री के लिए बनाया हुआ होता है? इंसेक्ट के एग में माइक्रोपाइल होता है, जैसे आपके सीड में माइक्रोपाइल होता है, यानी कि एक छेद होता है। ये किस लिए होता है? वाटर बैलेंस के लिए होता है, रेस्पिरेशन के लिए होता है, न्यूट्रिशन के लिए होता है, या स्पर्म एंट्री के लिए होता है? बताइए फटाफट से।
बताइए फटाफट। सो आंसर क्या होगा? ये स्पर्म एंट्रेंस के लिए होता है, ठीक है भैया, एग को फर्टिलाइज भी तो होना है, तो ये स्पर्म एंट्रेंस के लिए होता है। So D will be the answer. चलिए question number 23, which mouth parts lie between labrum and maxillae? कौन से माउथ पार्ट्स हैं जो लैब्रम यानी कि अपर लिप और मैक्सिली के बीच प्रेजेंट होते हैं? मैक्सिली एंड लैब्रम के बीच कौन से माउथ पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं? हाइपोफेरिंग्स, लेबियम, मैंडिबल्स और पाल्प्स, कौन से होंगे? Which mouth parts are present between labrum and maxillae? फटाफट से बताइए। So the answer will be, क्या होगा हमारा आंसर? सी, मैंडिबल्स, ठीक है। तो मैंडिबल्स जो है लैब्रम और मैक्सिली के बीच प्रेजेंट होते हैं। मैंडिबल्स यानी कि जॉ लाइक स्ट्रक्चर्स, ठीक है। लेबियम <clears throat> अगर वो पूछते which mouth part is present between labrum and labium, तो लैब्रम अपर लिप को कहते हैं, लेबियम लोअर लिप को कहते हैं, और इनके बीच जो है टंग प्रेजेंट होती है यानी कि हाइपोफेरिंग्स प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो लेकिन इसने हमें लेबियम नहीं पूछा, इसने हमें लैब्रम और मैक्सिली के बीच पूछा है, तो ये आएगा मैंडिबल्स यानी कि जॉ, ठीक है। So mandibles will be the right answer. A line of weakness between adjacent sclerite that breaks during molting is called as line of weakness. देखिए molting भी मैंने बहुत अच्छे से आपको पढ़ाया है। Molting क्या होता है? जब इंसेक्ट को अपना साइज बढ़ाना होता है तो ये अपनी ऊपर की स्किन को जो है शेड कर देता है और नई स्किन के साथ बाहर निकलता है। ये जो ऊपर की स्किन है ये शेड करने के लिए एक जगह से टूटनी शुरू होती है, जहां से ये टूटनी शुरू होती है इसको कहते हैं लाइन ऑफ वीकनेस। इस लाइन ऑफ वीकनेस का दूसरा नाम क्या है? एपोडेम्स है, एक्डाइसियल सूचर है, एपोफाइसिस है या एपिस्टोमल सूचर है। What is the name of the line of weakness जहां से जो पुरानी स्किन है, ओल्ड स्किन है, वो टूटनी शुरू होती है, झड़नी शुरू होती है। क्या होगा इसका आंसर? प्रीति, आपकी प्लांट पैथोलॉजी वीक है, कोई बात नहीं, आपकी हीना मैम जो है सुबह 10 बजे क्लास लेती हैं ऑल्टरनेट डेज पे, यानी कि जिस दिन मैं आती हूँ उस दिन हीना मैम नहीं आती है, जिस दिन हीना मैम आती है उस दिन मैं नहीं आती हूँ। तो 10 बजे उनकी क्लास होती है, अटेंड कीजिए प्लांट पैथोलॉजी की class and she explains very much, वो काफ़ी अच्छा एक्सप्लेन करती है और काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लेन करती है, तो आप उनकी क्लास जो है ज़रूर अटेंड कर सकते हैं। यस, तो इसका नाम क्या है? एक्डाइसियल सूचर। एक्डाइसिस के लिए काम आता है। एक्डाइसिस क्या होता है? यानी कि पुरानी जो लेयर है उसको गिराने के काम आता है, तो इसको कहते हैं ecdysial suture. B will be your answer.
चलिए question number 25, chitin is most abundant in which part of the exoskeleton? Exoskeleton के कौन से पार्ट में काइटिन सबसे ज्यादा होता है? एपिक्यूटिकल, क्यूटिक्यूलिन, प्रोक्यूटिकल और एपि, एपिडर्मिस। किस लेयर में इंसेक्ट की जो इंसेक्ट वॉल है उसकी किस लेयर में जो है काइटिन सबसे ज्यादा बनता है? In which layer the insect has most made up of chitin, है ना। तो हमने पीछे यहाँ पे ये किया है क्वेश्चन, काइटिन किस में मिलता है आपको? एपीक्यूटिकल में मिलता है, राइट। तो एपीक्यूटिकल में मिलेगा ना काइटिन। एपीक्यूटिकल फर्दर डिवाइडेड होती है, ठीक है, एपीक्यूटिकल आपकी फर्दर जो है डिवाइडेड होती है प्रोक्यूटिकल में। So C will be the answer, procuticle. Cuticulin layer तो बच्चा कुछ नहीं होता है प्रॉपरली बोले तो। देखिए आपकी जो क्यूटिकल होती है ये कई भागों में बढ़ती है। पहले होती है एंडोक्यूटिकल एंड एक्सोक्यूटिकल, राइट। तो एंडोक्यूटिकल में तो काइटिन होता ही नहीं है, एक्सोक्यूटिकल में होता है, ठीक है। एक्सोक्यूटिकल दो भागों में बटी हुई होती है, एपिक्यूटिकल एंड प्रोक्यूटिकल, ठीक है। उनमें जो है प्रोक्यूटिकल में काइटिन सबसे ज्यादा पाया जाता है, तो C will be the answer. चलिए, all displacements, rotations and revolutions of the embryo within the egg of the insect is called as. Insect के एग में जो एम्ब्रियो पनप रहा है, इधर उधर घूम रहा है, रिवॉल्व कर रहा है, ये सब क्या है? गैस्ट्रुलेशन कहलाता है, मोरुला कहलाता है, ब्लास्टोकाइनेसिस कहलाता है या एक्लोजन कहलाता है। All the displacements, rotations and revolutions of the embryo within the insect egg. Insect के एग के अंदर ही एम्ब्रियो जो है घूम रहा है, उछल कूद मचा रहा है, इसको क्या कहते हैं? गैस्ट्रुलेशन कहेंगे, मोरुला कहेंगे, ब्लास्टोकाइनेसिस कहेंगे या एक्लोजन कहेंगे? क्या कहेंगे इसको हम? Difficult one. So the answer will be C, blastokinesis. देखिए मूवमेंट में काइनेसिस तो जरूर आने वाला है, राइट। तो इसको क्या कहते हैं? ब्लास्टोकाइनेसिस कहते हैं, क्योंकि वो अभी एम्ब्रियो स्टेज पर है, एग के अंदर है, लेकिन वो मूवमेंट कर रहा है, तो इसको कहते हैं ब्लास्टोकाइनेसिस। गैस्ट्रुलेशन नहीं कहेंगे, गैस्ट्रुलेशन इज द पीरियड, ठीक है, गेस्टेशन पीरियड जैसे हम बोलते हैं ना, लेकिन मूवमेंट को गैस्ट्रुलेशन नहीं कहते, गेस्टेशन पीरियड होता है, यानी कि जितने पीरियड में वो डेवलप होने में लगाता है, बाहर निकलने में लगाता है, दैट इज गेस्टेशन पीरियड, ठीक है। तो C will be the answer, blastokinesis.
चलिए, what type of chemical monomers forms that backbone of the chitin molecule? Chitin molecule किससे बना है? लिपिड से, शुगर से, क्विनॉन से या अमाइनो एसिड से? जो उसकी बैकबोन है, जो उसका स्ट्रक्चर है, स्केलेटन है, वो किससे बना हुआ होता है? लिपिड से, शुगर से, क्विनॉन से या अमाइनो एसिड से? किससे बनता है? So D will be the answer. Chitin जो है आपका अमाइनो एसिड से बनता है, chemical monomers of amino acids, तो ये अमाइनो एसिड से बनता है। D will be your answer. चलिए next is question number 28. The pupa in insects which have articulated mandibles are termed as. जिसके पास आर्टिकुलेटेड मैंडिबल्स प्रेजेंट होते हैं, मैंडिबल्स यानी कि जॉ, आर्टिकुलेटेड का मतलब होता है they have slight movements with them, ठीक है, तो इनके आर्टिकुलेटेड जॉ होते हैं इसको प्यूपा में, तो ये डैक्टिकियस में प्रेजेंट होता है, ऑप्टेक्ट में प्रेजेंट होता है, एडिक्टियस में प्रेजेंट होता है या प्रोटो प्रोटोक्डिटिकियस में प्रेजेंट होता है। वेरी डिफिकल्ट टू प्रोनाउंस। तो कौन से टाइप ऑफ प्यूपा में जो है आर्टिकुलेटेड जॉ प्रेजेंट होते हैं? आर्टिकुलेटेड जॉ यानी कि जॉ में थोड़ी मूवमेंट प्रेजेंट होती है तो आर्टिकुलेटेड जॉ बोलते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? एडिक्टियस। एडिक्टियस में जो है, एडिक्टियस टाइप ऑफ प्यूपा में जो है आपके जॉ जो है वो मूवमेंट करते हैं, यानी कि आर्टिकुलेटेड जॉ प्रेजेंट होते हैं। So C will be your answer. Question number 29. Which structure lies between the buccal cavity and salivarium? Salivarium and buccal cavity के बीच कौन से स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं? Labium, labrum, cibarium and hypopharynx. जो माउथ कैविटी है या फूड कैविटी है ये दो भागों में बटी हुई होती है, साइबेरियम एंड सलाइवरम। तो कैविटी जो है आपकी बकल कैविटी एंड सलाइवरम के बीच कौन से स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं? Labium, labrum, cibarium and hypopharynx. A, B, C या फिर डी? बताइए फटाफट से, ए, बी, सी या फिर D. So the answer is D, hypopharynx. Hypopharynx. तो सलाइवरम और बकल कैविटी के बीच हाइपोफेरिंग्स प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो टंग कहाँ प्रेजेंट होती है हमारी? टंग के नीचे ही तो हमारे सलाइवा ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, तो सलाइवरी में ही सलाइवरी में ही आपके सलाइवरी ग्लैंड्स खुलते हैं, तो इसके बीच जो है हाइपोफेरिंग्स प्रेजेंट होती है। So D will be your answer. D जो है आपका आंसर होगा। So that's all for today's quiz. इतना ही आज के क्विज में।
डिफ़िकल्ट लेवल कहूँ या इजी लेवल कहूँ, बट ठीक ही था। कुछ क्वेश्चन ठीक थे, कुछ क्वेश्चन थोड़े से डिफ़िकल्ट लग रहे थे, लेकिन आपका एग्जाम हमेशा ऐसे ही बन के आएगा बच्चे। कुछ क्वेश्चंस डिफिकल्ट लगेंगे, लगेंगे कहाँ से आया है, हमने तो ऐसा कुछ पढ़ा ही नहीं। कुछ लगेंगे इतना आसान भी कोई पूछता है, कुछ एवरेज क्वेश्चन भी आएंगे कि क्वेश्चन पेपर थोड़ा थोड़ा हर इंसान के अकॉर्डिंग बनाया जाता है, राइट। चलिए तो आ, हाँ, लेबियम और लैब्रम के बीच भी पूछेगा तो उसका आंसर भी हाइपोफेरिंक्स ही होगा बच्चे। देखिए ये लेबियम और लैब्रम जो है ये तो माउथ पार्ट्स हैं, ठीक है। कैविटी जो उनके बीच है, लेबियम अपर लिप है, लैब्रम अपर लिप है, लेबियम लोअर लिप है, उनके बीच एक कैविटी प्रेजेंट है, उस पूरे कैविटी को फूड कैविटी कहते हैं। फूड कैविटी जो है इसमें दो भाग होते हैं, साइबेरियम और सलाइवरम, ठीक है। तो सलाइवरम और बकल कैविटी के बीच जो प्रेजेंट होता है, बकल कैविटी यानी कि फूड कैविटी को ही कहते हैं, ठीक है। तो बकल कैविटी और सलाइवरम के बीच जो प्रेजेंट होगा वो हाइपोफेरिंक्स ही प्रेजेंट होगा, क्योंकि सलाइवरम में ही आपके सलाइवा के ग्लैंड्स खुलते हैं और सलाइवा के ग्लैंड्स हमेशा टंग के नीचे के हिस्से में जो है ओपन होते हैं, ठीक है। तो इसका उसका आंसर भी हाइपोफेरिंक्स होगा और इसका आंसर भी हाइपोफेरिंक्स है, ठीक है। चलिए, thank you so much for today and do remember, आप सभी के सभी जो बैचेस हैं, चाहे आपका IBPS SO का बैच है, FCI का बैच है, RRB SO का बैच है, सभी बैचेस में 80% ऑफ चल रहा है। लेकिन अगर आप महापैक के लिए चूज करते कि हमें बहुत सारे एग्जाम देने हैं तो हम एक बार महापैक ही ले लेते हैं, तो इस पर डबल वैलिडिटी भी चल रही। तो अगर आप सोच ही रहे हो कि भैया हमें अड्डा से जुड़ना है, हमें मीनाक्षी मैम से पढ़ना है, so today is the good day, आज सही मौका है, क्योंकि आज आपके पास 80% ऑफ है प्लस डबल वैलिडिटी है using the code Y448A। Okay, तो चलिए एक बार चलते हैं अड्डा की साइट पर, देख भी लेते हैं ना कि जो हम बोल रहे हैं वो प्रेजेंट भी है कि नहीं है, राइट। तो जैसे ही आप गूगल पर टाइप करेंगे adda247, आपकी साइट जो है खुल जाएगी, जो इस तरीके की दिखाई देगी। आप सभी को पता है हम एग्रीकल्चर स्टूडेंट हैं, तो हम यहाँ से एग्रीकल्चर चूज करेंगे और व्यू ऑल प्रोडक्ट्स पर जाएंगे, राइट। तो यहाँ पर देखिए आपके सभी बैचेस जो हैं, चाहे IBPS SO का प्री एंड मेंस का है, बोथ मेंस का है, FCI टेक्निकल मेंस का है, सभी प्रोडक्ट्स पर, सभी पर जो है आपके 80% ऑफ चल रहा है। एग्रीकल्चर महापैक पर जाएंगे तो इसमें 12 प्लस 12 मंथ की वैलिडिटी है, यानी कि आपको एक साल के लिए पे करना है, एक साल के लिए भी पूरा पे नहीं करना है, उसके ऊपर भी 80% डिस्काउंट है और दो साल तक आपको ये सारी क्लासेस मिलेंगी, राइट। ठीक है, तो ये दो साल तक आपको सभी क्लासेस मिलेंगी, जिसमें आपकी जो है टेस्ट सीरीज है one thousand zero seven टू सेवन जो है टेस्ट सीरीज है। इतने सारे आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने को मिलेंगे। आपकी वीडियोस है सेवन फिफ्टी नाइन, फाइव हंड्रेड से ज़्यादा आपकी जो है लाइव क्लासेस हैं। तो जहां से पढ़ना है, जितना पढ़ना है, it's all your wish, content कभी खत्म नहीं होने वाला है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर जो है पूरी डिस्क्रिप्शन आपकी गिवन होती है। जैसे ही आप यहाँ पर बाय नाउ पर क्लिक करेंगे, विंडो पॉपअप होती है, यहाँ पर आपको अपना कोड लगाना होता है। तो कोड क्या लगाना है? कोड लगाना है हमें वाई फोर फोर एट, ठीक है। तो मेरा कीबोर्ड आ नहीं रहा है, लेकिन आपका कीबोर्ड आपके हाथ में है, सो उसको यूज़ कर सकते हैं। तो आप कोई जो है कोड जब यूज़ करेंगे वाई फोर फोर एट, तो मैंने जैसे शुरू में दिखाया था, ये six thousand three hundred ninety nine में आपको दो साल की वैलिडिटी के साथ मिलेगा, यानी कि केवल जो है आपको तीन हज़ार दो सौ रुपये में पूरे लाइव क्लासेस एग्रीकल्चर के सारे सब्जेक्ट, सारे आरआरबी हो, NABARD हो, एफसीआई हो, सभी किसी के लिए भी आप प्रिपेयर कर रहे हैं, सबके लिए जो है ये यूजफुल होने वाला है। So thank you so much for today. मिलते हैं कल अपनी एफसीआई टेक्निकल की क्लास में, जहां हम पढ़ते हैं एलिमेंट्री एंटोमोलॉजी शाम को छः बजे, ठीक है। गुड बाय, टेक केयर और अपना ध्यान रखिएगा। आशा करती हूँ आप सभी का दिन शुभ जाएगा।